Hello friends, welcome back to my channel. This is Neha Patel and सिर्फ और सिर्फ दो महीने बच गए हैं आपके CS जून EXAMS के लिए। आपको लग रहा होगा यार दो महीने हैं, थोड़ा टाइम बचा हुआ है, थोड़े टाइम बाद पढ़ाई स्टार्ट कर लेंगे, बट ऐसा कुछ नहीं है। बहुत कम समय बचा हुआ है और इस समय का आप कैसे सदुपयोग कर सकते हो, कैसे प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकते हो अपने पढ़ाई के लिए, उसी पे आज मैं ये वीडियो बना रही हूँ। So without wasting any time हम वीडियो को स्टार्ट ही कर देते हैं। First thing first, that is final revision. अभी जो फाइनल रिवीजन है ना, वो आप पीछे से करोगे। लाइक दो महीने बचे हुए तो आप पीछे से फाइनल रिवीजन करोगे, उसके लिए आप पीछे से डेज छोड़ोगे। फॉर इंस्टेंस अगर आप एग्जीक्यूटिव में हो और आप दोनों ग्रुप दे रहे हो तो आपके हो गए आठ सब्जेक्ट। मैं हर एक सब फाइनल रिवीजन हर एक सब्जेक्ट के लिए दो दिन दिया करती थी पीछे से, तो मतलब आपको पीछे से सोलह दिन ब्लॉक कर देना है। मतलब आपके पास मई फिफ्टीन तक का टाइम है, जितना चाहे उतना पढ़ लो। पंद्रह मई के बाद आपको हर एक सब्जेक्ट का दो दो दिन में रिवीजन कंप्लीट करते जाना है। अब ये जो स्ट्रैटेजी है ना, उसको इग्नोर मत करना, क्योंकि मैं ही नहीं, मेरे साथ जितने भी फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट की बात करूं, हंड्रेड परसेंट मेरे जितने भी फ्रेंड्स मेरे साथ क्लियर हुए हैं, उन्होंने ये स्ट्रैटेजी की थी कि वो लोग ने लास्ट के दो दो दिन फाइनल रिवीजन के लिए हर एक सब्जेक्ट को दिए थे। इससे होता क्या है ना, जब आप एक्चुअल में एग्जाम देने जाओगे तब आपके पास चौबीस घंटे भी नहीं बचते, उसमें रिवीजन करना आपका इजी हो जाएगा अगर आप पहले से ही दो दिन में उसको फाइनल रिवाइज कर रहे हो। तो जैसे समझ लो आपका लास्ट का जो दिन है, फर्स्ट जून से आपका एग्जाम है, तो उसके पहले थर्टी थर्टी फर्स्ट मई को तो आप फर्स्ट जून वाला पेपर करोगे, उसके बाद वाला जो पेपर है वो उसके पहले रिवाइज करना है। I hope आपको समझ में आ रहा है। जो सबसे लास्ट पेपर है वो सबसे पहला रिवाइज होगा, उसके बाद सेकेंड लास्ट सब्जेक्ट रिवाइज होगा, इस तरीके से सीक्वेंस जाएगा। Second and most important thing is writing practice and scanner. अब मैंने ये एक बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी थी मेरे टाइम पे। लास्ट का जब दो महीना बचा हुआ था ना, तब भी, भी मैं ज्यादा पढ़ाई ही कर रही थी और राइटिंग प्रैक्टिस और स्कैनर पे मैंने इतना ध्यान नहीं दिया, क्योंकि मुझे लगा कि मेरा तो वो हो चुका है, तो मैंने उस पर इतना ध्यान नहीं दिया। मेरे को रैंक तो आई, बट और भी मेरे फ्रेंड्स थे जिनको मेरे से अच्छी रैंक आई, मेरे से ऊपर रैंक आई। मैं मन में सोचती रह गई यार पढ़ाई तो हम दोनों ने ही सेम करी हुई थी, शायद मैंने ज्यादा करी हुई थी, फिर भी मेरे को रैंक क्यों इनसे पीछे आई। तो बातों बातों में मेरे को पता चला कि वो लोगों ने आखिरी के दो जो महीने थे उसमें बहुत सारा राइटिंग प्रैक्टिस और बहुत सारा स्कैनर सॉल्विंग किया हुआ था। तो इस दो महीने में आप पढ़ाई कम करोगे, पढ़ाई तो करनी है वो कम करोगे, उससे ज्यादा आप राइटिंग प्रैक्टिस और स्कैनर करोगे, क्योंकि आखिरकार आपको एग्जाम में जाके लिखना ही है ना। So that's the most important thing. मेरी वाली गलती आप लोग रिपीट मत करना। चलो आप लोग जो आपका अप्रैल का महीना है उसमें आप अपना पूरा अच्छे से पढ़ाई करो, बट जैसे ही मई स्टार्ट होता है आपको राइटिंग प्रैक्टिस और स्कैनर बिल्कुल जोरों शोरों से स्टार्ट कर देनी है।
थर्ड थिंग ये है ना कि आप अपने दोस्तों से बात करते हो फोन पे, आप मतलब जो भी आप ग्रुप में हो, जो भी हो, सब करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सोशल मीडिया देखो, कोई दिक्कत नहीं है। पर ना इस चीज का ध्यान रखना कि आप जब भी अपने दोस्तों से फोन पे बात करते हो तो कंपैरिजन वाला टॉपिक ना निकले। मैं आपसे एक इंसिडेंट शेयर करती हूँ, ये एकदम सच्ची घटनाओं पर आधारित है। मेरे दो दोस्त थे, ठीक है, और उसमें से मेरा एक फ्रेंड था जो मेरे दूसरे फ्रेंड को कॉल करता था और अपडेट लेता था, भाई तेरा कितना पढ़ के हुआ, यार मेरा तो कुछ पढ़ के नहीं हुआ। ये डेली बेसिस पर होता था एग्जाम के एक महीने पहले। अब इसमें हुआ क्या ना, जो बंदा फोन करके अपडेट ले रहा है ना वो तो क्लियर हो गया, वो तो आज जॉब कर रहा है, और जो बंदा भोला बन के अपना अपडेट सब दे रहा है, उसको लग रहा है हाँ पढ़ाई हो रही है, दोनों कॉल पे बात कर रहे हैं, वो अब तक अटेम्प्ट दे रहा है। तो इस चीज का बहुत ध्यान रखना। आपको लग रहा होगा कि हाँ हम दोनों फोन पे पढ़ाई कर रहे हैं, ग्रुप स्टडी कर रहे हैं, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। कोई ना कोई अपना काम निकाल के निकल जाता है और हम रह जाते हैं। तो ये गलती मत करना, कंपैरिजन मत करना। आपको जितनी चाहे जितनी बात करनी करो, बट पढ़ाई का टॉपिक पे थोड़ा सेंसिटिव हो जाना, या तो इग्नोर करना या तो अपने लिमिट में रह के आंसर्स देना। So yes friends, that's it. ये तीन टेक्निक थी जो मुझे आपको बतानी थी और जो बहुत ही ज्यादा जरूरी थी आप लोगों के लिए, क्योंकि अभी दो महीने ही बचे आपके लिए। इसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बना ली। अब ये तीन चीजें आप बिल्कुल मत भूलना और स्कैनर राइटिंग प्रैक्टिस स्टार्ट कर देना, पीछे के थोड़े दिन फाइनल रिवीजन के लिए छोड़ देना और कंपेरिजन मत करना। हम मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Bye, best of luck.